नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। आप देख रहे हैं Grand Jyotish Secrets. vrishabh rashi ki mahilayen कैसी होती हैं, इनका स्वभाव, इनका व्यवहार, लगभग सब कुछ आज हम समेटने की कोशिश किए हुए हैं। वीडियो के अंत तक बने रहें। वृषभ राशि की जो महिलाएँ होती हैं ना, वो उनका व्यवहार बहुत ही शालीन होता है और इनका दिल कोई भी जीत सकता है। लेकिन वृषभ राशि की महिलाएँ एक ऐसी शख्सियत हैं जो भीड़ में भी सबसे अलग दिखती हैं। बहुत सिंपल, लेकिन फिर भी हर कोई इन्हें जानना समझ, समझना चाहता है। क्यों? शायद इन ये आकर्षण की राशि है, इसलिए शुक्रदेव इनका स्वामी है, तो शुक्रदेव स्वामी हैं तो आकर्षण तो इनके अंदर होगा ही। इनका व्यक्तित्व ही बहुत प्रभावशाली होगा। और कभी-कभी तो ऐसा होता है इनकी छोटी-छोटी बातें भी लोगों के बीच चर्चा का विषय बन जाता है, क्योंकि इनका चार्म ही कुछ अलग होता है। इनका कॉन्फिडेंस, इनका व्यवहार और इनका बहुत ज़्यादा भरोसेमंद व्यक्तित्व लोगों को आकर्षित करता है। ये खुद ही लोगों से जुड़ जाती हैं बहुत आसानी से और साथ ही प्यार के मामलों में बहुत वफादार होती हैं। दिल से सोचती हैं, बहुत एक सीधी लाइफ जीना पसंद करती हैं। जीवन साथी के रूप में या लव पार्टनर के रूप में सबसे ज़्यादा वफादार वृषभ राशि की महिलाएँ होती हैं, क्योंकि इनके लाइफ में तलाक जैसे शब्द होते ही नहीं। अगर जीवन साथी इन्हें छोड़ भी दे तो उनकी यादों के सहारे ये रह सकती हैं, लेकिन दोबारा से किसी को अपनी लाइफ में ये पसंद नहीं करेंगी। इसके भी पीछे कारण है और वो ये है कि ये प्यार दिल से करती हैं। इनके लिए प्यार का मतलब काम भावना नहीं होता, इनके लिए प्यार का मतलब होता है केयर करना, प्रेम देना, वात्सल्य भरा प्यार होता है इनका, ममत्व भरा। जैसे एक केयरिंग नेचर होता है माँ का, बिल्कुल वैसे ही वृषभ राशि की महिलाओं का प्यार होता है, बहुत ही पावन और पवित्र। इसीलिए जब काम भाव ही नहीं होगा तो फिर भला दो चार साथी की क्या आवश्यकता इन्हें। इसलिए इनके लव लाइफ में या वैवाहिक जीवन में तलाक नहीं होते, अगर हो भी जाए तो इनकी तरफ से नहीं होता। बहुत ही सीधी और सिंपल लाइफ चाहती हैं। आप इन्हें जिस भी माहौल में रख देंगे उसी माहौल में बहुत आसानी से ढल जाती हैं। ऐसी होती हैं वृषभ राशि की महिलाएँ। और कोई इनसे सच्चा प्यार करे करके तो देखे, उनके लिए ये सब कुछ न्योछावर कर सकती हैं। बहुत वफादार और कला के प्रति विशेष रुचि होती है। वैसे तो इनके लिए वाणी वाले क्षेत्र में जैसे फिल्म मीडिया, ग्लैमर संगीत है, पार्लर, कपड़ों के व्यवसायी हैं, सौंदर्य प्रसाधन के अगर इन इन क्षेत्रों में, कॉस्मेटिक्स वगैरह के क्षेत्रों में ये जाएं तो अपना दबदबा कायम रखती हैं। बहुत नाम, शोहरत, यश, मान सम्मान बहुत आसानी से कमा सकती हैं। इनके व्यवहार में कलात्मकता दिखती है, बहुत अच्छे कलाकार भी होती हैं और इनको किसी भी चीज़ को देखने का अंदाज जरा हटके होता है। कहीं भी रहेंगी, सुंदर चीज़ों से इन्हें प्रेम होता है। शुक्र की राशि है तो आकर्षण तो होगा ही और हर एक खूबसूरत चीज़ प्राप्त करना इनकी ख्वाहिश होती है और इनके जीवन में भौतिक सुख भी इन्हें मिलता है, क्योंकि धनवान की, धनवानों की राशियों की श्रेणी में आती है वृषभ राशि। जहाँ भी रहती हैं इनके जीवन में अमूमन ऐसा देखा गया है इन्हें किसी चीज़ की कमी नहीं होती। अब ऐसा नहीं हम कह रहे हैं कि हर वृषभ राशि की महिलाएं करोड़पति होती हैं, अरबपति होती हैं, ऐसी बात नहीं है, बल्कि जहाँ भी रहती हैं अमूमन देखा गया है खाने पीने की, वस्त्र की, रहने की किसी चीज़ की कहाँ कहीं कोई अभाव इनके जीवन में नहीं होता, या फिर ऐसा कहिए कि जितना होता है उसमें संतुष्ट रहती हैं। धन कमाने की लालसा होती है और एक बार इन्हें पंख मिल जाए तो ये आसमान की ऊंचाइयों को छू सकती हैं। धन अपने बलबूते कमा भी सकती हैं और पूरे परिवार का नाम रोशन भी कर सकती हैं, लेकिन जिद्दी होती हैं और जिद में आकर कभी-कभी खुद का नुकसान भी कर लेती हैं। अगर बुध गड़बड़ हो गया तो, अगर बुध अच्छा है तो आप सलाह लेकर एक पन्ना पहनिए, आपको सूट करेगा। अगर बुध गड़बड़ है तो फिर ओम बुम बुधाय नमः का जप जितना ज़्यादा हो रोज सुबह नहाने के बाद करें। अगर हम आपके व्यवहार की बात करें, आप थोड़ा धीमा बोलती हैं और यही चीज़ें आपको लोगों से जोड़े रखने में सहायता भी करती है। आप दिल की बजाय दिमाग से काम लेना ज़्यादा पसंद करती हैं, लेकिन अपनों के बीच दिल ही चलाती हैं, दिमाग तो वहाँ लगता है जैसे छोड़ आती हैं। और यही चीज़ें कभी-कभी अपने आप को बहुत ज़्यादा परेशानी में डाल देते हैं। वो आपका मिसयूज करते हैं और ये समझते समझते शायद आपका आधी उम्र ख़त्म हो जाती है। तो शुरुआत में समझ जाएं तो परेशानी कम होगी। वैसे तो फैसला लेने का काम आप दिमाग से ही करती हैं और दिल की बात है तो बहुत ज़रूरी है कि वृषभ राशि की महिलाएं, स्वभाव इनका होता ही बहुत मिलनसार है, लेकिन दोस्त भी बहुत होते हैं, हर कोई इन इनका दीवाना होता है, पर ये सबसे दोस्ती नहीं कर पाती। उसका भी कारण है सिर्फ ये कि इन्हें लगता है कोई व्यक्ति अगर रूखा बोल रहा है या फिर इनकी इनको समझ नहीं पा रहा है या इन्हें लगता है कि जैसे ये व्यक्ति आगे चलकर धोखा दे सकता है, तो ऐसे लोगों से ये खुद ही किनारा कर लेती हैं, शायद दोबारा मिलना भी नहीं चाहती। इनका स्वभाव थोड़ा जुदा होता है, लेकिन अगर जो इनकी फीलिंग्स को, इनकी भावनाओं की कद्र करता है, उनका साथ ये मरते दम तक निभाती हैं।
वैसे तो vrishabh_rashi की महिलाओं से बात करना बेहद आसान है, ये दुश्मनों से भी बात करती हैं अगर वो सामने से आ जाए तो। अगर उन्हें हेल्प चाहिए आधी रात को भी ये देने को तत्पर है, क्योंकि सबको साथ लेकर चलना इनका बहुत बड़ी अच्छाई है। साथ ही एक बात और है कि इन्हें हर एक बात में कुछ न कुछ कारण मिल जाता है और उसी अनुसार ये फैसला भी करती हैं। अगर हम प्यार या दोस्तों की बात करें तो हाँ, दोस्ती का एहसास या प्यार का एहसास इनके भी लड़कपन में होता है, पर अपनों के बातों से बाहर जाकर कोई फैसला ये नहीं लेती। इसीलिए शायद इन्हें बैल बुद्धि कहा जाता है, क्योंकि ये एक अपने ढर्रे पर चलना पसंद करती हैं। लीक से हटकर काम करना इन्हें अच्छा नहीं लगता। जैसे सब कहें, जहाँ खूंटे से बांध दिए वहीं बंद कर रह जाएंगी, लेकिन कभी भी हाथ पांव इधर उधर नहीं मारेंगी। ये इनकी खूबी है और जिसके कारण इनका जीवन साथी भी इनके कायल होते हैं और इन पर आंखें मूंद कर भरोसा भी करते हैं। वैसे तो अगर vrishabh_rashi की महिलाओं से कोई प्यार करता है ना, तो उसका उत्तर भी उनको प्यार से ही मिलता है। एक बार कभी प्यार भरा हाथ बढ़ाकर तो देखें vrishabh_rashi की महिलाओं के पास, फिर आपको प्यार ही प्यार जीवन में मिलेगा। अब हम दूसरी तरफ अगर बात करें, इन्हें ईमानदार लोग पसंद हैं। जो लोग छल कपट भरे होते हैं, वफादार नहीं होते हैं, ऐसे लोगों से ये दूर रहना पसंद करती हैं, क्योंकि छली लोग, दकियानुसी विचारधारा वाले लोग, बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जो बोलेंगे कुछ और करेंगे कुछ और, ऐसे लोगों से भी ये दूरियां बनाकर रखती हैं। लेकिन दिल की बातें शायद कोई नहीं जानता इनका। चेहरे पर शांति दिखेगी, बहुत शांति, लगेगा कितना सुकून है, लेकिन अंदर बहुत सारे भूचाल। क्यों, ये तो वो उन्हें भी नहीं पता होगा। वैसे घबराने वाली कोई बात नहीं, क्योंकि vrishabh_rashi की महिलाएं किसी भी परिस्थिति में अपने आप को ढाल लेती हैं। आप इन्हें महारानियों की तरह रखें वैसे भी रह जाएंगी, आप इन्हें कहीं झोपड़ी में ले जाओ तो वहाँ भी रह जाएंगी। हालांकि थोड़ा सा एडजस्ट करने में टाइम लगता है, लेकिन एडजस्ट कर जाती हैं। इन्हें सिर्फ प्यार चाहिए, ये प्यार की भूखी होती हैं। अच्छी बातें करना, अच्छे से रखना, रहना ये इन्हें आता है। रिश्तों को बांध कर चलती हैं और इनका स्वभाव भी ऐसा कि सबको साथ लेकर चलना, सबके साथ प्रेम से रहना, मित्रवत व्यवहार करना अच्छा लगता है। पैसा कमाना बहुत आता है और अमूमन देखा गया है पैसे तो बहुत कमाती हैं पर हाथ खाली रहता है।
सारे पैसे पता नहीं भावनात्मक रूप से किन से ब्लैकमेल होकर कहाँ से कहाँ चला जाता है। यानी लोग अक्सर इनके इसी सीधापन का फ़ायदा उठाते हैं और ये अक्सर खाली हाथ रहती हैं। इससे अच्छा है आप पैसों का कहीं इन्वेस्ट कर दें, वो ज़्यादा बेहतर होगा, क्योंकि एक बार हाथ से आपका पैसा निकल जाता है तो फिर वो वापस आपको नहीं मिलता। इस बात को आपको समझना होगा। वैसे आप मनी माइंडेड होती हैं, पैसा कमाना जानती हैं और पैसा बचाना नहीं जानती। इस चीज़ को समझने में शायद आधी उम्र हमने जैसा कहा बीत जाता है, तो इनको समझें और आगे से संभल कर रहे हैं। वैसे तो आपको जीवन में ऐशो आराम मिल ही जाता है, भौतिक सुख आपके जीवन में होता है और आपको ज़्यादा कुछ नहीं, जैसा हमने कहा अगर बुध गड़बड़ हो गया तो फिर दिक्कत होती है, तो आप बुध का उपाय करें और नहीं तो एक ओपल धारण कीजिए। आप अगर वृषभ की महिलाएं हैं, आपका वैवाहिक जीवन भी अच्छा होगा, धन के मामलों में भी आप अच्छी हो जाएंगी, सब कुछ बेहतर होगा। तो हम आपसे विदा लेते हैं। हर हर महादेव, धन्यवाद। पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।